नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज हम हैं वहाँ पे जहाँ पे भगवान राम जी का ससुराल है। जी हाँ, मैं हूँ जनकपुर स्थान नेपाल में, और यहाँ पर मेरे जस्ट सामने ही है वह स्थान जहाँ पर विवाह के बाद भगवान राम जी 12 वर्ष तक रहे थे, और वह भी स्थान जहाँ पे वह मंडप बना है जहाँ पे भगवान राम जी का विवाह संपन्न हुआ था। हम बारी बारी से आप सबको वो घुमाने वाले हैं। माँ जानकी की नगरी में आप सबका स्वागत है। जनकपुर स्थान में स्थित माँ जानकी का यह भव्य मंदिर 9 लाख में तैयार हुआ था। इस कारण से इस मंदिर को 9 लाख का नाम भी दिया गया है। तो चलिए माँ जानकी का दर्शन करते हैं। यहीं पर भगवान राम जी का विवाह संपन्न हुआ था और विवाह संपन्न होने के बाद 12 वर्ष तक यहीं पर भगवान राम जी माँ सीता के साथ निवास कर रहे थे। उसके उपरांत वो अयोध्या गए। अब हम आपको वहाँ ले चलेंगे जहाँ पे म्यूजियम बनाया गया है और म्यूजियम में कुछ अवशेष धरे गए हैं, तो उनका भी हम बारी बारी से दर्शन करेंगे, देखेंगे और उस पुराने अवशेष में आधुनिकता का क्या तड़का दिया गया है ये भी देखेंगे। अब हम वहाँ चलेंगे जहाँ पे मंडप बना है, जहाँ पे विवाह संपन्न हुआ था, और वहाँ देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं वहाँ पे। तो नेपाली 10 रुपया और इंडियन 7 रुपया टिकट का दाम लगता है। टिकट लेकर हम पार्क के अंदर आ गए। राम जानकी विवाह मंडप मेरे सामने ही है, यहाँ से दिख रहा है। अब आप सबको हम दिखाएंगे। तो यही वह मंडप है जहाँ पे भगवान राम जी और सीता जी का विवाह संपन्न हुआ था। बने रहिएगा ब्लॉग में, बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। काफ़ी बड़ा चौड़ा मंडप है, काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार है, आकर्षक है। और ये दूसरे साइड का नज़ारा मैं आपको दिखा रहा हूँ।
तो अभी आप जो देख रहे थे यह मंडप के चारों साइड का नज़ारा था। अब अंदर का नज़ारा कैसा है, अंदर जो मुझे दिख रहा है, अंदर है भगवान श्री राम जी का, लक्ष्मण जी का और उनके चारों भाई का जो है मूर्ति बना हुआ है हर एक पिलर पे, और बीच में कुछ और भी ज़्यादा आकर्षक सा मुझे दिख रहा है, तो मैं आप सबको वो दिखाऊंगा। अब अंदर हम मंदिर के अंदर प्रवेश कर चुके हैं, यानी उस मंडप में प्रवेश कर चुके हैं। सच में काफ़ी ज़्यादा अच्छा नज़ारा है। तो यह है राम जानकी विवाह मंडप, जो कि काफ़ी आकर्षक है। इसके चारों ओर उनके भाई और उनकी पत्नियों का भी मंडप बना हुआ है। और अगर राम जानकी विवाह मंडप के चारों ओर का बात करें तो चारों ओर जो नज़ारा है काफ़ी ज़्यादा आकर्षक है। अशोक वृक्ष का पेड़ लगा हुआ है और लोग वहाँ पे आराम करते हैं, सेल्फी लेते हैं। साथ में आपको यह बता दें कि अगर आप कभी भी नेपाल आते हैं तो वैसे तो नेपाल में बहुत सारी जगह हैं घूमने के लिए, लेकिन यह जो है janakpur dham, यहाँ पर दो चीज़ें ऐसे महत्वपूर्ण हैं जो आपको घूमना चाहिए, जिसमें पहला जनक नंदिनी का जो स्थान है, जिनको जानकी मंदिर भी कहते हैं, और उसको naulakha Mandir भी कहा जाता है। नौ लखा यानी कि 9 लाख में उस समय में तैयार हुआ था, जब 9 लाख का कीमत आज के समय में न जाने कितने करोड़ों के बराबर हो जाएगा अगर वैसा बिल्डिंग बनाने का सोचे तो। तो कैसा लगा यह ब्लॉग वीडियो और कैसा लगा आप सबको जानकी मंदिर का परिसर, उनका म्यूजियम, और कैसा लगा आपको राम जानकी विवाह मंडप, कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर पुराने हैं और अगर सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं और आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो आपका दिल से धन्यवाद। सब्सक्राइब कर देंगे तो आपका उपकार हो जाएगा मुझ पर। और सबसे बड़ी बात कि हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। तब तक के लिए अब हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं ऐसे ही किसी अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।